स्टूडेंट्स आज हम करने वाले हैं बिक्षासन ताड़ासन में खड़े हो जाएं दाएं पैर को उठा कर बाइं जांगा के उपर रखें हाथों को फिलाते हुए सिर के उपर की तरफ उठाएं कौनियों को बिना जुकाई जितना हो सके ऐसे खड़े रहें धीमी गती से स्वास लेते रहें हाथों और दाएं पैर के को नीचे लाएं समान्य अस्धिती में लौट जाएं बाएं पैर पे भी इसी प्रक्रिया को दोहराएं ब्रिक्षासन एक बहुत ही मत्पूर्णासन है यह हमारे फोकस और बैलन्स को बनाता है और यह पैरों की मास पेश्यों में मजबूती लाता पदम मुक्त आसन सीधा लेट जाएं हथेलियों को शरीर के पास रखें दाएं पैर को गुटने से मोड़ियें जितना हो सके जहांगा पेट के पास लाएं दोनों हाथों से दाएं पैर को लपेट लें और धीरे धीरे चोड़ें अराम दा इक्स्तिती में रहें इसी क्रिया को बाएं पैर पे भी दोहराएं दोस्तों पदम मुक्त आसन के हमारे लिए बहुत फाइदे हैं यह आसन बदहजमी में बहुत ही लाब दाइक हैं पेट और जांगाओं को तानता है शरीर के निचले हिस्से को सडूल और लचिला बनाता है कमर दर्द में लाब मंद हैं और पेट के दर्द के लिए बहुत लाब दाइक हैं कर दो झ देने हम वावी टेगे